रिलेशन्शिप में हमेशा इंट्रेस कैसे बना रहे हैं? आज मैं जो आपको बाते बताने वाला हूँ इन बातों की मदद से आज आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा अगर आप चाहते हों कि आपके रिलेशन्शिप में इंट्रेस खतम ना हो तो इस वीडियो को लास तक जरूर देखना सबसे पहली बात कि आपको आगे वाले इंसान को एकसेप्ट करना होगा याद रखना इस दुनिया में कोई भी परफेक्ट नहीं है ना आप परफेक्ट हो ना आगे वाला इंसान परफेक्ट है यानि ना आपकी गर्ल्फेंड परफेक्ट है ना आपका बॉइफेंड परफेक्ट है इसलिए आप उनमें कमिया मत धुणो उनके अंदर की खूबिया धुणो अगर आप उनके अंदर की कमिया धुण रहे हो और बार-बार उसी वज़ा से आप टेंशन ले रहे हो तो इस वज़ा से आपके relationship में कुछ भी interesting नहीं रहेगा इसलिए आगे वाला इंसान जैसा भी है उसको वैसे ही accept करो क्योंकि हर किसी में कोई ना कोई खामिया जरूर होती है और कोई ना कोई खुबिया जरूर होती है दूसरी बात जो मैं बताने वाला हूँ वो काफी ज़्यादा जरूर है relationship में interest इसी वज़े से खतम होता है क्योंकि वो अपने प्यार को किसी ओर के साथ compare करने लग जाते है अगर मैं example दू अगर आप एक लड़का हो और आपकी कोई actress या फिर कोई celebrity आपकी crush है तो आप अगर अपने crush के साथ अपनी girlfriend को compare कर रहे हो तो इस वज़े से आपका interest काफी कम होगा आप यकीन करो इस वज़े से आपका relationship काफी कमजोर होगा अगर आप अपनी girlfriend को किसी ओर की girlfriend के साथ compare कर रहे हो तो यह चीज़ बहुत ज़ादा गलत है और यकीन करो अगर आपकी आदत है आपकी girlfriend या फिर boyfriend को किसी और के साथ compare करने की तो आपको life में ऐसा इंसान नहीं मिलेगा जो बिलकुल perfect हो क्योंकि कोई भी perfect नहीं होता ना look को लेकर ना habit को लेकर किसी ना किसी में कोई ना कोई खुबी जरूर होती है और कोई ना कोई कमी भी जरूर होती है इसलिए अपने प्यार को दूसरों के साथ compare करना बंद करो अगर आप compare करते हो तो अगर आप चाहते हो अपने प्यार के साथ जिंदगी भर रहना या फिर आप चाहते हो कि आपके relationship में interest बना रहे interest कभी कम ना हो तो आगे वाले इंसान के साथ हमेशा honest रहो हमेशा इमानदार रहो अगर आप उनसे जूड बोल रहे हो अगर आप उनसे बाते चुपा रहे हो जो बाते आपको उन्हें बतानी चाहिए तो इस वज़र से कभी ना कभी वो बाते उस इंसान को जरूर पता चलेगी और आपका relationship कमजोर हो जाएगा इसलिए अपने प्यार के साथ आगे वाले इंसान के साथ हमेशा honest रहो हमेशा उनके साथ इमानदारी से रहो क्योंकि अगर आप उनसे जूट बोल रहे हो तो आगे वाला इंसान भी आपसे जूट बोलते वक्त एक बार भी नहीं सोचेगा और इस वज़र से आपका पूरा relationship काफी जादा कमजोर हो जाएगा इसलिए अगर आप अपने relationship को बचाना चाहते हो अपने relationship को strong करना चाहते हो अपने relationship में interest को बनाये रखना चाहते हो न तो honest रहो, हमेशा इमानदार रहो जो बाते उन्हें बतानी चाहिए, वो बाते उन्हें बताओ तभी आगे वाला इंसान भी आपके साथ बाते शेयर करेगा आपके साथ honest रहेगा दोस्तों मैं हूँ श्रावन कुर्मावनशी आपको ये वीडियो कैसे लगे मुझे नीचे comment पर जरूर बताना अगर आप मुझे बात करना चाहते हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर message कर सकते हो इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सबस्क्राइब करना